नमस्कार, मेरा नाम है शिवम दुबे और आप सब chetna manch देख रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने 18 अक्टूबर को फिलिस्तीन इजरायल स्थिति पर एक मंसौदा प्रस्ताव पर मतदान किया, जिसमें गाजा पट्टी में मानवतावाद की प्राप्ति के लिए अस्थायी युद्ध विराम का चौहान आदि विषय शामिल थे। मंसौदा प्रस्ताव को सुरक्षा परिषद के 12 सदस्यों द्वारा अनुमोदित किया गया था, लेकिन अमेरिका ने वीटो कर दिया। वीटो क्या है हम बताएंगे किसी वीडियो में अलग से। वीटो क्या है, वीटो पावर क्या है, अगर आप जानते हैं तो, नहीं जानते हैं तो हमें कमेंट में बता सकते हैं, हम आपके लिए बाकायदा वीडियो लेकर के आएंगे। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। आप सबको बता दें कि अमेरिका के वीटो करने के बाद जिसके परिणाम स्वरूप मंसौदा प्रस्ताव को अपनाया नहीं जा सका। कई देशों ने इस पर अफसोस और निराशा व्यक्त की। ब्राजील द्वारा तैयार किए गए इस मंसौदा मंसौदा प्रस्ताव में नागरिकों के खिलाफ सभी हिंसा और आतंकवादी कृत्यों की निंदा शामिल है और अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून के अनुसार सभी चिकित्सा कर्मचारियों और चिकित्सा सुविधाओं की सुरक्षा का आह्वान किया गया है। मतदान में सुरक्षा परिषद के 15 सदस्यों में से 12 ने सहमति जताई और रूस व ब्रिटेन तटस्थ रहे। अमेरिका आपत्ति जताने वाला सुरक्षा परिषद का एकमात्र स्थायी सदस्य है। संयुक्त राष्ट्र में चीन के स्थायी प्रतिनिधि प्रतिनिधि चांग चून ने सुरक्षा परिषद में मतदान के बाद एक व्याख्यात्मक भाषण देते हुए कहा कि ब्राजील द्वारा प्रस्तावित मंसौदा प्रस्ताव आमतौर पर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की सार्वभौमिकता की आवाज को प्रतिबंधित करता है। यह युद्ध विराम को बढ़ावा देने के लिए सुरक्षा परिषद के शुरुआती कदमों का प्रतिनिधित्व करता है और यह एकमात्र प्रस्ताव भी हो सकता है जिस पर सुरक्षा परिषद वर्तमान परिस्थितियों में सहमत हो सकता है। प्रासंगिक देश मौखिक रूप से इस बात पर जोर देते हैं कि सुरक्षा परिषद की कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन इन देशों के मतदान के रुख से लोगों को संदेह होता है कि वो नहीं चाहते कि सुरक्षा परिषद कोई कार्रवाई करे और वास्तव में समस्या का समाधान नहीं करना चाहते। एक रिपोर्ट के अनुसार फिलिस्तीनी स्वास्थ्य विभाग ने कहा कि 18 अक्टूबर को दोपहर के बाद पौने तीन बजे तक गाजा पट्टी और जॉर्डन नदी के पश्चिमी तट पर 3540 लोग मारे गए थे। जी हाँ, पैंतीस सौ चालीस, पैंतीस चालीस नहीं, पैंतीस सौ चालीस लोग मारे गए थे, तीन हज़ार पाँच सौ चालीस, और लगभग तेरह हज़ार से अधिक लोग घायल हुए थे। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन उस दिन इजरायल दौरे पर पहुंचे। उनकी यात्रा की पूर्व संध्या पर गाजा शहर के एक अस्पताल पर हवाई हमले में कुल लगभग चार सौ इकहत्तर लोग मारे गए। इसके बाद इजरायल ने कहा कि हमला हमने नहीं किया है, ये हमला खुद गाजा ने अपने ही लोगों पे किया है। वो टारगेट हमें बना रहे थे या टारगेट गाजा के अस्पताल को बना करके इस पूरे मामले को तूल देने का प्रयास कर रहे थे, ये जांच का विषय है। हालांकि अमेरिका इजरायल की तरफ पूर्णतया खड़ा होता हुआ दिखाई दे रहा है, बल्कि जो बाइडन ये कह रहे हैं कि गाजा और हमास के लोगों को पहले सही निशाना लगाना सीखना चाहिए, क्योंकि उनका ये कहना है कि ये निशाना खुद हमास ने लगाया है गाजा के इस अस्पताल पर, जहां चार सौ इकहत्तर लोग मारे गए। तो ये था पूरा मामला। अभी के लिए हमें इजाजत दे दीजिए। आप सब अपना बहुत ख्याल रखिए, देखते रहिए chetna manch. धन्यवाद।